नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज रात से कई साल तक कई राशियों का भाग्य बहुत ही अच्छा है। ग्रहण की स्थिति बहुत ही अच्छी रहेगी, जिसमें कई राशियां विशेष ही लाभकारी रहने वाली हैं। यह राशियां विशेष ही शुभ रहेंगी। भगवान कुबेर और माता लक्ष्मी की कृपा इन राशि वालों पर रहेगी। अक्सर ऐसा होता है कि हमारी कुंडली में कई ऐसे दोष होते हैं जिनकी वजह से हमें कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वही जब माता लक्ष्मी की कृपा हो, ग्रहण की स्थिति शुभ हो, तो हमारा समय बदल जाता है और हमारे सभी शुभ कार्य होने शुरू हो जाते हैं। उसी प्रकार से माता लक्ष्मी की कृपा है इन राशि वालों पर। जल्दी ही इनका समय बदलेगा, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा और व्यापार अच्छा चलेगा। हर प्रकार के कार्य बनने इनके शुरू हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। आने वाला समय विशेष ही शुभ रहेगा। लेकिन आप कुछ उपाय जरूर करते रहें जिससे आपकी कुंडली का योग और ज़्यादा बेहतर बने। माता लक्ष्मी के सामने प्रतिदिन दीपक जलाएं, यह नियम आप बना लें। माता लक्ष्मी के सामने प्रतिदिन नियम जल दीपक जलाएं। और जिनकी शादी में रुकावटें आ रही हैं, बहुत से लोग होते हैं जिनकी शादी में रुकावटें आती हैं, तो वह बुधवार के दिन भगवान गणेश जी के सामने दीपक जलाना प्रारंभ कर दें। अगर आपके ऊपर कोई दोष है तो आप प्रतिदिन भगवान शिव जी का अभिषेक करें। भगवान शिव जी को आप स्नान कराएं पंचामृत से। भगवान शिव जी के ऊपर आप गंगा जल अर्पण करें। साथ ही भगवान के सामने आप दीपक जलाना भी प्रारंभ कर दें। भगवान शिव जी के सामने प्रतिदिन आप दीपक जलाएं। विशेष महत्व माना जाता है, स्थिति बदल जाती है। सबसे पहले है मेष राशि। मेष राशि का योग बहुत ही अच्छा है। आने वाले 10 सालों तक मेष राशि का योग बहुत ही बढ़िया रहेगा। व्यापार अच्छा चलेगा, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, हर प्रकार के कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। दूसरी है वृषभ राशि। इसका योग भी विशेष ही शुभ है। आने वाले समय में धन, पारिवारिक खुशी, वाहन आदि का सुख, भूमि जायदाद आदि का सुख इनको प्राप्त होगा। तीसरी जो राशि है वह है मिथुन राशि, जो बहुत ही अच्छी और भाग्यशाली रहने वाली है। मान सम्मान बढ़ेगा, आपके गृहस्थ जीवन में खुशहाली रहेगी। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। अगली जो राशि है वह सिंह राशि, बेहद ही शुभ और लकी रहने वाली है। सिंह राशि वालों को अनेक प्रकार की कामयाबियाँ मिलेंगी, अनेक प्रकार के लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे। पक्षियों को सतनाजा जरूर डालें। सभी राशि वाले पक्षियों को सतनाजा, हर प्रकार की परेशानियां दूर हो जाती हैं जो व्यक्ति पक्षियों को सतनाजा डालते हैं। दूसरा है गौ माता की सेवा। गौ माता की सेवा का विशेष महत्व है।
अगली जो राशि है वह कन्या राशि, उसका भी योग बहुत अच्छा है। वही तुला राशि, धनु राशि, मकर और कुंभ राशि, ये राशियाँ विशेष ही लाभकारी रहने वाली हैं आने वाले काफ़ी सालों के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं हर video को नोटिफिकेशन पाने के लिए। नमस्कार।